ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में हम एकोमोडेशन जो कि नवंबर महीने के लिए कल रिलीज़ होने वाले हैं सुबह 10 बजे यानी अगस्त 25 को सुबह 10 बजे ऑफिशियल वेबसाइट में एकोमोडेशन को रिलीज़ किया जाएगा, उसके बारे में पूरी डिटेल्स हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हमें समझना पड़ता है कि तीन जगह हैं जहाँ पर संस्थान के गेस्ट हाउसेज हैं। ये तीन जगह है tirupati, तिरुमला और तलकोना। सबसे पहले भक्त तिरुमला के एकोमोडेशन को बुक करने की कोशिश करते हैं। तिरुमला वो जगह है जहाँ पर भगवान बालाजी का मंदिर है और बालाजी के मंदिर के आसपास ही बहुत सारे गेस्ट हाउसेस हैं, इसीलिए भक्त सबसे पहले तिरुमला के एकोमोडेशन को ट्राई करते हैं। नेक्स्ट tirupati वो जगह है जहाँ पर हम सबसे पहले पहुँचते हैं, ट्रेन में या बस में या प्लेन में। ये वो जगह है जहाँ पर बहुत सारे प्राइवेट होटल्स रहते हैं, संस्थान के होटल्स रहते हैं। tirupati से तिरुमला लगभग एक घंटे का रास्ता है। tirupati से आपको घाट रोड के मार्ग से होते हुए तिरुमला पहुंचना पड़ता है। tirupati में तीन जगह में संस्थान के गेस्ट हाउसेस अवेलेबल हैं ONLINE BOOKING के लिए। सबसे पहले श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स, दूसरा विष्णु निवासम और तीसरा माधवम कॉम्प्लेक्स। इन तीनों जगह में टैरिफ लगभग 100 से लेकर 1500 तक रूम्स मिल जाते हैं। यहाँ पर टैरिफ के साथ साथ आप गेस्ट हाउसेस को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको स्लॉट्स भी सिलेक्शन करना पड़ता है। स्लॉट यानी छः छः घंटे का स्लॉट रहता है। सुबह छः बजे से 12 बजे का एक स्लॉट रहता है, फिर दोपहर 12 बजे से शाम 6 बजे तक। इसी तरह से एक दिन के 4 स्लॉट्स रहते हैं और एक एक स्लॉट में 6-6 घंटे का गैप रहता है। आप अपने हिसाब से यानी अपनी ट्रेन, बस या प्लेन के हिसाब से बफर टाइम रखें और उसी हिसाब से स्लॉट सेलेक्ट करें। यहाँ पर स्लॉट सिलेक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक सेकेंड भी देरी होती है तो रूम कैंसिल हो जाता है और सिर्फ कॉशन डिपॉजिट आपको वापस मिलता है। तो अगर आप 6 से 12 का स्लॉट सुबह का सेलेक्ट कर रहे हैं तो 12 से 1 सेकेंड लेट भी होता है तो आपका रूम कैंसिल हो जाता है और आपको सिर्फ कॉशन डिपॉजिट मिलता है। इसीलिए ध्यान से आप स्लॉट सेलेक्ट करें। अब समझते हैं तिरुमला के एकोमोडेशन के बारे में। तिरुमला में थोड़ा सिस्टम अलग है। यहाँ पर आप सिर्फ टैरिफ यानी बजट सेलेक्ट कर सकते हैं, आप गेस्ट हाउसेस सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने 500 रुपये का रूम सेलेक्ट किया है तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपको कौन सा गेस्ट हाउस मिला है जब तक आप वो प्रिंट आउट लेकर तिरुमला में सीआरओ ऑफिस के पास में एआरपी काउंटर्स पे जाते हैं और वहाँ अपने टिकट को स्कैन कराते हैं, तभी आपको 5 से 10 मिनट में मैसेज आता है मोबाइल नंबर पर। मोबाइल पर जो मैसेज आता है उसमें ही आपको पता चलता है कि कौन सा गेस्ट हाउस है और कौन सा रूम मिला है आपको। तब से आपका 24 आवर्स शुरू हो जाता है। यही प्रोसेस है आपका 24 आवर्स का, यानी मोबाइल पर जब से मैसेज आता है तब से आपका 24 आवर्स शुरू हो जाता है। tirupati में भी यही सिस्टम है, बस डिफरेंस यही है कि tirupati में आप गेस्ट हाउस को सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन तिरुमला में रैंडम एलोकेशन से ही आपको रूम दिया जाता है, यानी आपके स्कैनिंग के बाद, यानी आपकी टिकट के स्कैनिंग के बाद ही आपको रूम दिया जाता है। तो इस बात की जानकारी रखें, ONLINE BOOKING के समय आपको गेस्ट हाउसेस नहीं दिखाई देंगे, सिर्फ बजट ही दिखाई देगा। एक मोबाइल नंबर से चाहे वो कोई भी एकोमोडेशन हो, एक ही रूम आप बुक कर सकते हैं और उस मोबाइल नंबर से, यानी एक ही मोबाइल नंबर से आप tirupati और tirumala दोनों के एकोमोडेशन को एक ही दिन बुक कर सकते हैं या अलग-अलग दिन बुक कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूं, आपको दर्शन टिकट का होना ज़रूरी नहीं है एकोमोडेशन को बुक करने के लिए, क्योंकि बहुत लोग धर्म दर्शन यानी बिना टिकट के भी दर्शन करने जाते हैं, तो इसीलिए आपको दर्शन टिकट का होना कंपलसरी नहीं है। आपको रूम सिर्फ 24 आवर्स का मिलता है। अगर आपको रूम का एक्सटेंशन करना है तो 24 आवर्स से पहले ही आपको रिसेप्शन में जाना पड़ता है और वहाँ पर एक्सटेंशन के लिए रिक्वेस्ट करना पड़ता है। अगर आपको वहाँ पर रूम्स अवेलेबल हैं तो रूम्स मिल जाते हैं, अदरवाइज आपको फिर से offline में रूम को बुकिंग कराना पड़ता है। एक रूम में 4 लोग आराम से रह सकते हैं, क्योंकि ये नवंबर के महीने की एकोमोडेशन है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है, इसीलिए एक रूम में आराम से 4 लोग रह सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा की एकोमोडेशन चाहिए तो दूसरे मोबाइल नंबर से आप रूम बुक कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ONLINE BOOKING करते समय आपको चाहे 4 लोग हों या 3 लोग हों, डिटेल्स सिर्फ 2 लोगों के ही पूछे जाते हैं और उन 2 लोगों में से किसी एक का होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है स्कैनिंग के समय। अगर उन दोनों में से कोई नहीं है और बाकी 2 लोग हैं तो उससे कोई फ़ायदा नहीं रहेगा और आपको रूम नहीं मिलेगा, इस बात की जानकारी रखें। तो जिनका भी डिटेल आपने भरा है उन 2 लोगों में से एक का होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। डिटेल्स भरते समय ध्यान से डिटेल्स भरें, पहले ही नोटपैड में सारे डिटेल्स भर कर रखें। आधार कार्ड नंबर में गलती नहीं करें, क्योंकि अगर आधार कार्ड नंबर गलत हो गया तो आपको रूम नहीं मिलेगा। बाकी कोई भी डिटेल थोड़ा भी इधर-उधर हुआ तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन आधार कार्ड नंबर प्रॉपरली होना चाहिए। हर रूम का कॉशन डिपॉजिट भी भरना पड़ता है, यानी एक्स्ट्रा मनी भी भरना पड़ता है, जिसे आपको रिफंड कर दिया जाता है उसी बैंक अकाउंट में जिस अकाउंट से आपने ONLINE में पेमेंट किया है। 7 से 10 वर्किंग डेज, जिस दिन भी आपने रूम को खाली किया है उस दिन से 7 से 10 working days, bank working days तक आपके अकाउंट में रिफंड हो जाता है आपका कॉशन डिपॉजिट। तो आपको अपने बैंक अकाउंट का नंबर याद रखना है, यानी कौन से बैंक से आपने पेमेंट किया है उसे याद रखना। याद रहे स्लॉट टाइम ठीक से आपको सेलेक्ट करना है। स्लॉट टाइम के अंदर ही आपको कोई भी संस्थान के गेस्ट हाउस हो उस टाइम तक आपको पहुंचना है और स्कैनिंग कराना है। याद रहे जब से आपके मोबाइल पर मैसेज आता है तब से 24 आवर्स शुरू हो जाता है आपका रूम का। अगर कहीं भी एकोमोडेशन नहीं मिल रहा है तो भी आप offline में भी ट्राई कर सकते हैं संस्थान के गेस्ट हाउसेस में, या फ्री लॉकर फैसिलिटीज़ हैं tirupati में और tirumala में, आप वहां पर भी एकोमोडेशन ट्राई कर सकते हैं। सभी के डिटेल्ड वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, एक बार ज़रूर चेक करें। साथ ही tirumala के एकोमोडेशन को किस तरह से बुक किया जाता है इसके ऊपर मैंने विस्तार से वीडियो बनाया है। हालांकि ये थोड़ा पुराना वीडियो है, लेकिन सिर्फ लॉगिन में ही चेंजेस है, यानी अभी जो सिस्टम है उसमें न्यू वेबसाइट में होम पेज में आपको ऊपर ऑनलाइन सर्विसेज में क्लिक करना है और वहाँ से आपको एकोमोडेशन पे जाना है। एकोमोडेशन को क्लिक करते ही आपको जो पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाता है उसमें तीनों ऑप्शन tirupati, तिरुमला और तलकोना का दिखाई देता है। यहाँ मैं बता दूँ तलकोना थोड़ा डिस्टेंस पर है, यानी tirupati से 49 किलोमीटर की डिस्टेंस पर तलकोना का एकोमोडेशन आता है। यहाँ पर भी आपको संस्थान के गेस्ट हाउसेस होते हैं। ये यूजुअली लास्ट ऑप्शन रखा जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर है। यहाँ यूजुअली वो भक्त जाते हैं जो वहाँ के वाटरफॉल्स देखने के लिए जाते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा फेमस है तलकोना का वाटरफॉल्स। तो बाकी सारे सिस्टम्स सेम हैं ऑनलाइन बुकिंग के, जो मैंने पहले वीडियो बनाया है। आपको इससे काफ़ी मदद मिल जाएगी, एक बार ज़रूर चेक करें। आशा करती हूँ ये वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।